तो स्वागेड दोस्तो मैं हूँ आपकी साथ अर्गेड अगनिकल जी हाँ दोस्तो इस विड़ो में आपको दाऊंगा आपकी इस फिरकर से अपने किसी भी एंड्रोड कर सकते हैं बहुत ही आसानी से जी हाँ दोस्तो आपके परस एंड्रोड 11, 12, 30 जो भी आपके बाट दोस्तो मैंने आपको डिस्किप सेथ बाट में लिंक दे दिया है वहाँ पर से डिरेक्क्ली अप प्रेस्टोर में रीडारइट हो जाएंगे यहांपर से दोस्तो आपको यह एपलिकिसन देखने को मिल जाएगी दोस्तो मेरे device में ये RK manager application install हो चुकी है अब दोस्तो simply से आपको चले जाना है अपने Google में Google में जाने के बाद दोस्तो यहाँ पर से आपको search कर लेना है Magisk APK download जी यहाँ दोस्तो Magisk APK download आप जैसी search करने के first number पर दोस्तो Magisk की official website आपको देखने को मिल जाएगी उस पर आपको कर देना है simply से click क्लिक करने के बाद दोस्तो download का option आपको देखने को मिल जाएगा download app का download app पर आपको click कर देना है click करने के बाद add आएगी add को आपको cut कर देना है cut करने के बाद दोस्तो यहाँ पर से आपका जो Magisk का latest version का APK आपके device में download रोना ही start हो जाएगा जी हैं दोस्तो successfully हमारा जो download है वो complete हो चुक है then दोस्तो आपको अपने device की settings open कर लेनी है settings open करने के बाद यहाँ पर आपको चलिए आना दोस्तो अपने about phone पे about phone पे आने के बाद दोस्तो आपको देखने को मिल जाएगा builder आने के बाद दोस्तो अब आपका main जो काम आता है वो दोस्तो आपका काम आता है आरके manager application में जी यहां दोस्तो आरके manager application को आपको कर देना है अब अपने device में open open करने के बाद दोस्तो file access की permission मंगेगा file access आपको दे देनी है then दोस्तो कुछ इस परकार से आपको interfaces का देखने को मिल जाएगा simple is दोस्तो आपको download वाला folder अपना कर लेना है open view all पे क्लिक करेंगे download पे क्लिक करेंगे then दोस्तो आपको कुछ इस प्रकार से जहां पर भी आपने जो math disk की 27.0 की APK डाउनलोड कर रखी है वो दोस्तो देखने को मिल जाएगी simple is उसको कर देना है अपने device में install इन इस्टॉल करते हैं दोस्तो आपको पर्मिसन मंगेगा RK Manager तो आपको simple से provide करा देनी है then दोस्तो आपका successfully math disk 27.0 successfully इन इस्टॉल हो जाएगा then again दोस्तो मैंने आपको description मार्ट में लिंक दे दिया है math disk.image की file का जी है दोस्तो जिसके तुरू हम रड़ाइस route करेंगे उसकी file का link में आपको description में दे दिया जो की दोस्तो flash.amg के नाम से save है आप देख सकते दोस्तो flash.amg आपको देखने को मिल जाएगी download वाले folder में इस file को simply से आपको कर लेना है RK Manager में open then दोस्तो आपको long press करना है long press करने के बाद दोस्तो नीचे से आपको आपको name देना है magisk 27.0 जी यहां दोस्तो magisk underscore 27.0 आप जैसी यहां पर type करेंगे आपका दोस्तो जो file है वो rename हो जाने वाला आपको simply से rename पर गर देना है click click आप जैसे करेंगे दोस्तो आपको successful है rename हो जाएगा यह दोस्तो आपको operation सिर्फ आरके major application के through ही perform करानी है देन दोस्तो आपका successfully download वाले folder में आपको check कर लेना कि आपकी जो file वो rename हुई है या फिर नहीं हुई है आप देख सकते दोस्तो download वाले folder में मैंने click करा देन आप देख सकते है magisk underscore 27.0 डॉट आई एम जी यहां रोस तो इतना हमने काम complete कर लिया है आरके major application से हो चुग है हमारा काम complete अब दोस्तो जो application आपने magisk in install करी थी उसको symbol से open कर लेना है open करने के बाद दोस्तो इन install का option आपको देखने को मिल जाएको उस पे click करना है click करने के बाद दोस्तो select patch file पे आपको कर देना है click click आप जैसी करेंगे दोस्तो यहाँ पर से again आपको three dot पर click करना है देने यहाँ पर से आपको चलेना है दोस्तो अपने realme की जो भी device है उसमें देन दोस्तो download वाले folder में download वाले folder में जाने के बाद दोस्तो आपको देखने को मिल जाएगी math disk की EMG file है वो successful method में flash हो चुकी है all done दोस्तो हमको लिखा हुआ देखने को मिल रहा है तो यह दोस्तो सबसे latest method है जिसकी method से आप अपने की cv android को root कर सकते तो यह method दोस्तो सिर्फ आरके manager application के through possible है तो कुछ इस प्रकार से आप यह अपना device root कर सकते देन दोस्तो फ्लैस होने के बाद आपना device आप एक बार reboot कर लीजिए देन यहाँ पर से आपका हो जाएगा काम complete और आरके manager application करने के दोस्तो मैंने आपको description mark में दे दिया या फिर comment box पर pin कर रख है वहाँ पर से आप directly जाकर जाके आप उसको बहुत ही असानी से install कर सकते हैं धन्यवाद thanks for watching